Thank you so much, thank you so much इतना पेशेंट रहने के लिए, thank you so much subscribe करते रहने के लिए, थैंक यू सो मच मेरे चैनल पे बने रहने के लिए। मैंने पिछला video बनाया था एक महीने पहले और मैंने उस video के अंदर डिस्क्राइब किया था D U M A philosophy का कैसा माहौल रहता है, क्या सब चीज़ें पर्टिकुलरिटीज़ के बारे में बात की थी। और अगर आपने वो video अभी तक नहीं देखा है तो जाकर देखो, आपको आइडिया लग जाएगा कि डी यू में philosophy का क्या सीन चल रहा है। अब इस video के अंदर ये एक अपडेट video है, इस video के हम अंदर हम ये बताने वाले हैं कि इस चैनल को लेके मेरा क्या एजेंडा है, इस चैनल पे आपको क्या देखने को मिलेगा और इस चैनल से आप क्या एक्सपेक्ट करते हो इन द कमिंग टाइम। टाइम सबसे पहली बात ये क्लियर हो जाती है कि ये चैनल जो है academic कंटेंट मेनली मैं इस पर पोस्ट करने वाला हूँ, यानी कि इस चैनल के ऊपर philosophy की पढ़ाई होने वाली है academic तरीके से। यानी कि हम टेक्स्ट को लेंगे, पढ़ेंगे, रीडिंग्स लेंगे, स्क्रीन पे दिखाऊंगा, एक्सप्लेन करूंगा, पैसेज बाय पैसेज सब कुछ समझ में आ जाने वाला है। मैं अपनी तरफ से पूरा ट्राई करूंगा। किसके लिए टारगेटेड है ये, हम स्टार्ट कर रहे हैं पूरी philosophy, बेसिक ऑफ philosophy से स्टार्ट करेंगे। यूजी स्टूडेंट्स के लिए सबसे ज़्यादा केटर करने वालों में ये कंटेंट, क्योंकि वो ही सबसे ज़्यादा डिमांड में है। मेरे पास बहुत सारे Instagram मैसेजेस आए, यूट्यूब कमेंट्स, ईमेल्स, बहुत सारे डिस्कॉर्ड मैसेजेस भी आए। तो मैं सबसे पहले यूजी के सिलेबस से स्टार्ट करने वाला हूँ, बीए philosophy के फर्स्ट सेमेस्टर के सिलेबस से स्टार्ट करने वाला हूँ। उससे पहले थोड़ा सा Introduction to Philosophy हम पढ़ेंगे। मैं इसी चैनल पे सारी वीडियोस लेके आने वाला हूँ, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके रखिए, प्लीज़ इस चैनल पे रहिए और आपको text by text, passage by passage सब कुछ यहाँ पे समझाने वाला हूँ। मैं अपनी पूरी तरफ से बेस्ट करूँगा। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि मैं कौन होता हूँ पढ़ाने वाला आपको। मैं एक मास्टर स्टूडेंट हूँ दिल्ली यूनिवर्सिटी का philosophy में। I am in my second year, third semester is almost over. In six months I will be a post grad in philosophy and उसके बाद I will enrol for the P H D as well. तो अभी इस कंडीशन में मैं कह सकता हूँ कि I am a master student और मैं अपनी तरफ से बेस्ट ट्राई कर सकता हूँ एटलीस्ट बीए का सिलेबस पढ़ाने के लिए। उससे मुझे लगता है कि आपकी अंडरस्टैंडिंग बेटर हो सकती है, because मेरे दिमाग में भी अभी सारे कॉन्सेप्ट्स फ्रेश हैं और मैं एक जनरलाइज्ड व्यू आपको बता सकता हूँ हर चीज़ के बारे में। स्टार्ट करेंगे बेसिक्स ऑफ philosophy की वीडियोस से, हर चीज़ के बारे में बात करेंगे, इंडियन philosophy, वेस्टर्न philosophy, हर एथिक्स, लॉजिक, सबके बारे में बात होने वाली है। इन द मीन टाइम जब तक मैं video नहीं निकालता हूँ, आपको मैं कुछ बुक्स रेकमेंड कर रहा हूँ जो कि आपको पढ़ लेनी है या फिर आप पढ़ सकते हो उस ड्यूरेशन के अंदर। स्टार्टिंग विद इंडियन philosophy, इस किताब का नाम है Introduction to Indian Philosophy. ये इनके पब्लिशर्स का नाम है, अगर आप देख सकते हो तो इस फोकस हो जा, हाँ तो introduction to Indian philosophy is by Datta and Chatterjee. ये ऐसे ऑरेंज कलर की बुक है, ये आप खरीद सकते हो अगर आपको इंडियन philosophy का इंट्रो चाहिए तो। अब वेस्टर्न philosophy पे आते हैं। मैं कुछ बुक्स थी, मैं उनका नाम भूल गया, हाउएवर मैं उनको यहाँ पे लिख दूंगा, आप देख सकते हो। नीचे लिंक्स होंगे खरीदने के, कोई एफिलिएट लिंक्स नहीं है, मैं कोई पैसा नहीं कमा रहा हूँ। आपको खरीदनी आप खरीद सकते हो। मेरे पास किंडल में थी, हार्ड कॉपी नहीं है, इसलिए मेरे पास शो करने के लिए नहीं है। हाउएवर एक और किताब है मेरे पास जो कि बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्ट्स एक्सप्लेन नहीं करेगी, लेकिन फिलोसोफर्स के बारे में काफ़ी कुछ बता देगी। ऊपर ऊपर से बता सकती है कि क्या क्या किया था उन्होंने, क्या क्या कॉन्ट्रीब्यूशन था, और उनके लाइफ के बारे में बहुत कुछ बता सकती है, जिसका नाम है the story of philosophy by Will Durant, और ये आप पढ़ सकते हो। और लॉजिक की भी आ, दो तीन किताबें हैं जो कि मैं मेंशन कर दूंगा स्क्रीन पर, अगर आपको दिख रहा होगा लॉजिक की बुक्स का नाम, और उन सब के लिंक्स मैं नीचे अटैच कर दूंगा, आप जहाँ से उन्हें ख़रीद सकते हो। तो ये था एजेंडा इस चैनल का। मान के चलिए कि 90% ऑफ द वीडियोस इस चैनल पे academic Philosophy की आने वाली हैं। बीए के कोर्स से स्टार्ट करेंगे। बीए philosophy जो भी पढ़ाया जाता है, मैं ट्राई करूँगा कि सिंपल से सिंपल शब्दों में यहाँ पे हर कॉन्सेप्ट को एक्सप्लेन करूँ। मैं खुद philosophy का स्टूडेंट रहा हूँ पिछले कुछ टाइम से, और मेरे को ये रियलाइज़ हुआ है कि everything that is taught in class वो कॉम्प्रिहेंसिबल नहीं होता है। प्रोफेसर्स भी एक हद तक पढ़ा सकते हैं आपको, आप भी एक हद तक कुछ चीज़ों को समझ सकते हो, और कहीं ना कहीं आपको हेल्प की ज़रूरत होती है। तो मैं चाहता हूँ कि जो हेल्प शायद मेरे को कहीं ना कहीं मिस आउट हो गई, वो मैं आप लोगों की कर सकूँ, और इसी पर्पज़ के लिए मैं ये video स्टार्ट करने वाला हूँ। इन द मीन टाइम आप ये किताबें पढ़ सकते हो जो मैंने सजेस्ट करी हैं, और हम वीडियोस लेके आने वाले हैं बहुत ही जल्द। थैंक यू सो मच जुड़े रहने के लिए। और कुछ प्रॉब्लम आ गई थी मेरे कैमरा के साथ, जिसकी वजह से मैंने एक कम्युनिटी पोस्ट भी किया था, और thank you so much wait करने के लिए। And we are going to start with the syllabus real soon. अगर आपको एक पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट या फिर कोई टॉपिक जल्दी चाहिए जिस पे आप पहले video चाहते हो, मेरे को कमेंट करके बता दो। Instagram डीएम कर सकते हो, डिस्कॉर्ड पे डीएम कर सकते हो, ईमेल कर सकते हो, सब कुछ नीचे मेंशन्ड है। और हम मिलेंगे बहुत ही जल्द एक न्यू video के साथ। Thank you so much.